नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS, मैं तुषार आपके साथ। जी हां, आपके लिए इस वक्त की सबसे बड़ी खबर लाए हैं कि आजाद समाज पार्टी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद पर UP के देवबंद में जानलेवा हमला हुआ है। उन्हें बदमाशों ने गोली मारी है। जी हां, आपको बता दें कि आजाद समाज पार्टी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद पर UP के सहारनपुर में जानलेवा हमला हुआ है। उन्हें बदमाशों ने गोली मारी है। जो तस्वीर सामने आई है उसमें दिख रहा है कि उन्हें कमर के पास से गोली छूते हुए निकल गई, साथ ही गाड़ी के शीशे टूटे दिख रहे हैं। हमले के बाद चंद्रशेखर आजाद को इलाज के लिए तुरंत सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पूरे हमले को लेकर एसएसपी सहारनपुर ने डीजीपी को फोन पर घटना की पूरी जानकारी दी है। bhim army के आरोपियों की शीघ्र गिरफ्तारी और सख्त कार्रवाई की मांग की जा रही है। आपको बता दें इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर है। और वहीं घटना पर आरएलडी के स्थानीय विधायक मदन भैया ने कहा कि अभी उनकी हालत खतरे से बाहर है और इलाज चल रहा है। जी हां, आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये जो हमारे सामने आई है कि bhim army के चीफ चंद्रशेखर आजाद पर देवबंद में फायरिंग हुई है। आपको बता दें कि जिस तरीके से ये सामने आया है ये अपने आप में एक चौंकाने वाली खबर है। एक इसको सुरक्षा में, उनकी सुरक्षा में बहुत बड़ी चूक जो है वो माना जा रहा है। आपको बता दें वो देवबंद में किसी समर्थक के घर तेरहवीं संस्कार में गए थे। बताया जा रहा है कि कार सवार बदमाशों को उन पर गोलियां चलाई गई। गाड़ी पर हरियाणा की नंबर प्लेट थी। इस हमले में चंद्रशेखर की कार में भी गोलियां लगी हैं, जिससे उसका शीशा टूट गया है। बताया जा रहा है कि वह इस हमले में बाल-बाल बचे हैं, उन्हें अस्पताल ले जाया गया है। आपको बता दें कि जिस तरीके से ये हमला हुआ है ये अपने आप में उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर एक बड़ा सवाल उठाता है। एक बड़ा आरोप भी कहीं ना कहीं यहाँ पर उत्तर प्रदेश के कानून व्यवस्था पर लगता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों से हमें उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था चरमराती हुई सी दिखाई दे रही है, उसी का एक और नतीजा जो है यहाँ पर हमें देखने को मिला है। जी हाँ, आपको बता दें जिस तरीके से ये फायरिंग हुई है ये अपने आप में उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर बहुत बड़ा जो सवाल है वो उठता हुआ दिखा रहा है। अब आप इस खबर पर क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहें NEXT9NEWS। धन्यवाद।